सब्सक्राइब कीजिए टेक्नार रिव्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाईए हिंदी टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए कैसे आप लोग मेरा नाम अभी शेक है टेक्नार रिव्यू में आपका एक बर्फिल से स्वागत है तो आज हम करेंगे एक्स्ट्रीम गेमिंग टेस्ट शाओमी मी A2 के ऊपर और इसमें हम कर लेंगे बेंचमार्क और इसके बाद हेवी गेमिंग और फाइनली हम देखेंगे क इसमें कितना ज्यादा बैटरी ड्रें हो रहा है और इसमें हीटिंग कितना हो रहा है गेमिंग करने के टाइम तो वीडियो को एंड तक देख रहे पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे इंस्ट्राग्राम को फॉलो कर लिजिए और तो यह है शामी मी एटू और यह 4GB वेरियंड वाला फोन है तो पहले आप देख सकते हैं के यह एंड्रोइड ओरियो में चल रहा है और जैसे के आपको पता है के यह एंड्रोइड वन बेस डिवाइस है तो आई होब के परफॉर्मेंस भी वैसा मिले इन्वेस तो स्ट करते हैं बेंचमार्क टेस्ट से एंटू बेंचमार्क में हम टेस्ट को अल्रेडी कर चुके हैं पर एक बार फिर से टेस्ट स्टार्ट करके आपको दिखा देते हैं इसका रेजल्ट्स तो यह एंटू में मी एटू ने स्कोर किया है 1,33,752 और मुझे लगता है कि पर देख सकते हैं टाइम है 421 पी एम और बैटरी लेवल है एराउंट 50% तो प्रिसाइस एराउंट 48 परसेंट बैटरी लेवल है तो चला लेते हैं एसफेल्ट 9 में हमने सेटिंग्स में ग्राफिक्स ऑप्शन को एकदम हाई क्वालिटी में सेट कर दिये हैं ताके हम बैगी जैसा फिल नहीं होगा और इसका डिस्पले है वह भी काफी वाइबरेंट लगता है मुझे और एसफेल 9 का ग्राफिक्स भी बहुत ही बढ़िया है तो ओवर एसफेल 9 बढ़िया चलता है इस फोन में पर एक चीज़ जो मुझे लगा इस गेम को खेलने के टाइम व है उतने में हम सेट कर दिये है तो यहां से एक स्क्वाड मैच चला लेते हैं तो जैसे कि आपने हमरे बैटरी द्रेंटेस्स में देखा है हमने एक हाथ से चिकन डिनर लाए थे इस बार भी लेट्स होब के चिकन डिनर आ जाए तो पहली बात है के पब जी का एक्स्प्रिय सब्सक्राइब के साथ कंपेर नहीं कर सकते कज वान प्लस 6 में आपको स्नाप्रगन 845 मिलता है जो क्वालकम की फ्लैक्शिप सी प्यू है और यहां पे आपको स्नाप्रगन 660 मिलता है जो भी बहुत अच्छा है पर यह एक मिड्रेंज प्रोसेसर है और अगरा प्राइस की फोन से ज्यादा अच्छा परफोर्मस धीरा है हमारे mi8o मैं क्यूंकि अगर आपने ェंफोन की गिमिंग तेस्ट को देखेश तो आपको पता चले है कि जो लाइन फॉन में बहुत ही साधा लाग होता है यह तकलब बहुती कम फ्रेम रेत में यह गेर में चलता है तो कंपरेटिवी Zenfone से Mi A2 में PUBG Mobile ज्यादा बेटर चलता है तो यार अल्मोस्ट 30 मिनिट्स खेलने के बाद at last हमें मिला है चिकन डिनर पर अभी हमें देखना है कि टाइम कितना हुआ है और बैटरी लेवल कितने परसेंट पर है अभी टाइम हुआ है फाइफ एटीन पीम मतलब अल्मस्ट वन आवर तो बी प्रिसाइस 57 मिनिट्स तक एसफल्ट 9 और PUBG Mobile को खेलने के बाद बैटरी लेवल है 22 परसेंट में पर एक चीज़ जो आपको इस फोन में गेमिंग करने के डाइम फील होगा वह है कि एसफल्ट या फिर PUBG जो भी गेम आप खेलेंगे इस फोन में आपका फोन बहुत ही ज्यादा गरम हो जाएगा पीछे के तरफ और इसके वज़े से बैटरी ड्रेन भी काफी ज्यादा होता है इस फोन में तो यही था एक्स्ट्र आप करने ही पाएंगे बैलेंस सेटिंग में देके ठीक ठाक चलता है और बैटरी ड्रेने जो है वह काफिया तक बैटरी ड्रेन होता है इस फोन में एक्स्ट्रीम गेमिंग टेस्ट शामी मी A2 के उपर और आपको कैसा लगा यह गेमिंग टेस्ट हमें जरूर बताए सेटिम में